तो हेलो दोस्तो आप लोगों में से बहुत सारों ने चैनल पे कमेंट्स डाले कि आप याने कि मैं सर आप कहां रहते हो अपने बारे में ज़र बताओ कभी फेस टू फेस आओ तो इसी सिलसले में आज ये वीडियो मैं बना के आप से रूबरू होने की कोशिश कर रहा हूं आ मेरा नाम संदीप है और मैं यू के में साओ्थ वेस्ट का इलाका है तो वहां में रहते हूं फेमिली के साथ मेडिकल फील्ड में काम करता हूं और साथ वेस्ट में जो एरिया है इसे तोर्बे के नाम से जाना जाता है तो काफी पॉपुलर एरिया है बहुत से लोग आते हैं यहां घुमने के लिए हर साल और खास करके जुलाई अगस्थ सेप्टेमबर में काफी पैक रहता है यह एरिया बहुत सारे होटल्स वगहरा है यहां पर तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ जगों को दिखाने की कोशिश करूँगा जैसे कि आपको फील हो कि किस तरीके का एरिया है यह और इंडिया से मैं यूपी से बिलोंग करता हूं गाजियाबाद से और गाजियाबाद से मैंने अ कहते हैं हम तो उस मीडियम से मैंने पढ़ाई की थी तो यह जो चैनल है यह खास करके मैंने इसलिए बनाया था कि जो भी चाहे वो किसी भी मीडियम से पढ़ते हूं अगर इंग्लिश में उन्हें कोई सयोग हो सके मेरे द्वारा तो मैं उन्हें सयोग करने की कोशिश करूं तो चैनल का में परपस यह है और जैसा भी मैंने वीडियो बनाए है अच्छे या खराब तो वो उसके पीछे ज किसी को मदद मिल सके और अगर देखने वालों में से कुछ थोड़े से लोगों को भी अगर मदद मिलती है मेरे वीडियो से तो मेरे चैनल का परपस पूरा हो जाता है आज लगवग 45,000 के आसपस सब्सक्राइबर्स हैं और धेरे धेरे संख्या बढ़ रही है और शायद फ थोड़ा सही परियास सही लेकिन वह परियास जो है किसी के काम आ रहा है तो चैनल का में मकसद यह आई है तो यह डवन एक इलाका है उसमें एक जगह है तोर्बे नाम की तो वहां रतों में अपनी फैमली के साथ तो यह एक सीसाइड टाउन है एक टूइस्ट एडिया भी ह बहुत लोग यहां आते हैं क्योंकि सीसाइड टाउन है और इंग्लेंड में जहां पर दूप बहुत लगती है उनमें से एक जगह पर लिए ठीक है चलिए मैं आप कुछ सीसाइड दिखाता हूं यहां की जो फेमस है तो अब हम चल रहे हैं मीट फूड की तरफ मीट इरिया है तोर्की में क्योंकि अभी लॉक्डाउन है तो इतने टूरिस्ट नहीं है यहां पर जितने होने चाहिए वरना यह जगह इस मौसम में बहुत भरी रहती है ठीक है चलिए देखिए आप यह होटल्स हैं जो काफी बीजी रहते हैं और यह देखिए इन्होंने रोड क्लोज कर दिया सीसाइड के लिए क्योंकि अभी शायद जाना अलाव नहीं है क्योंकि अगर अलाव करेंगे तो बहुत सारे लोग जो हैं सीसाइड की तरफ निकल पढ़ेंगे और गवर्मेंट नहीं चाहती कि ऐसी कोई बात हो तो इसलिए रोड को क्लोज करके रखा हुआ है और यहां पर आप देख सकते हैं बहुत सारे होटल हैं तो अगर पैदल आया होते तो शायद जाय जा सकता था सीसाइड की तरफ लेकिन क्योंकि मैं कार में हू तो नहीं जा पाऊँ हूँ तो चलिए यहां से मुड़ते हैं दूसरी जगह भी है सीसाइड की लेकिन यह एक अच्छा इलाका है यहां का जो की अपने वियू के लिए बहुत खास है तो यह देखिए यह हो गया यहां का एक एरिया कि यह आगे आप देखरें केंपा वैन इसमें लोग सफर भी करते हैं और रात को सोते भी हैं तो कई लोग आते हैं ऐसी केंपा वैन में यहां पर तो होटल का जो है खर्चा भी बच जाता है और दूसरी बात अपने मन पसंद जगह इन्हें इनके पास होती है अब यहां से लेफ्ट ले लेते हैं अब आगे आप देख सकते हैं कि जो समुंदर है बहुत अच्छी तरह से दिखाई दे रहा है आपको थोड़ा ओर पास चलते हैं देखें थोड़ी धलान है तो यह जो जगह है यह पहाडियों पर बसी हुई है तो बहुत सारे ऊपर औ थोड़ा आराम से चलाना पड़ता गाड़ी को अब यह देखिए यहां पर जो है समुंदर का किनारा हमारे सामने है यहां एक जगह पार्किंग में थोड़ा रुखें आपको मैं दिखाता हूं कि कैसा यहां पर ठीक है यह देखिए चत्ते यहां तो ऐसी जगह ले जाना चाहूंगा आपको गाड़ी में कि आगे जो इस समुंदर आपको साफ दिखाई दे तो आज जैसे कि आप देख सकते हैं आगे काफी खुला एरिया है समुंदर का और यह जगह भी बहुत ही ज्यादा भीड़भाड से भरी रहती है जब यहां पर लॉक्टाउन नहीं था इस्पेशली यह जो में जून जुलाई और अगस्त तक जो है यह एरिया टूरिस से भरा रहता है बहुत जगों से लोग आते हैं काफी लोग जो है इंग्लेंड, स्कॉटलेंड, वेल्स जो है यहां दूसरी जो रीजन से वहां से भी बहुत आते हैं लेकिन इसके साथ-साथ ही यहां पर इंटरनेशनल स्टूडेंस बहुत आते हैं जो इंग्लिश सीखना च दिए ठीक है चलिए अब चलते हैं से और इस जगे की एक दूसरी बात यह है कि यहां पर कुल मिलाखे लगवाग तो जितने भी बिल्डिंग आप देख रही हैं उसमें से यहां पर ज्यादा तर होटल से जहां पर लोग आते हैं तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने टूरिस्ट यहां आते होंगे आप देखिए यहां पर काफी बोर्ट वगर आएं जो लोगों ने रखी हुए हैं और जब मौसम जैसा आज का मौसम है बहुत ही क्लियर डे आज तो लोग अपनी बोर्ट लेके निकलते हैं तो एक्टिविटीज के लिए बहुत सारी चीज़े यहां पर जो लोग करते हैं लेकिन अनफोर्चनेटली अभी क्या हो गया है कि जो वाइरस के कारण यह सारी चीज़े बंद पड़ी हैं तो अलावड नहीं है और इसलिए लोग जाहतर घर में ही है यह इस जगह का जो में सेंटर है टाउन सेंटर वह है देखिए कितना सुना सुना पढ़ा ही थि मतलब जिस हिसाव से लोग होने चाहिए इसयसाब से लोग अभी हैं यहां पर कि परी जगह यहां पर यह पॉपकॉन लिया बैड़ी है कई लोग समुद्र में नहाने के लिए चले जाते हैं कि छले थोड़ा यहां रुख्ये देखते हैं आज वैसे और दिनों से थोड़ी जादा भीड़ा है यहां पर इतनी भीड़ होती नहीं है लेकिन आज थोड़ी जादा भीड़ा है और यह शायद इसलिए कि मौसम काफी अच्छा है तो कई लोग जो है अपने घरों से निकल के आएं बाहर तो दोस्तों यह था समूंद का एक छोटा सा हिस्सा इस टाउन का आज फिर भी दूसरे दिनों के मुकाबले काफी लोग यहां पर मौजुद थे वरना बहुत ही सुनसान होगे ती जगह यह तो अब लगता धीरे-धीरे शायद यहां पर भी जो लॉकटाउन है गौर्णमेंट धीरे-धीर करके खोले उसे और इन मेंसे जो कई लोग थे व यहां रहता है तो जब ऐसा दिन आता है तो लोग अपने आपको रोक नहीं पाते हैं तो इसलिए आज शायद थोड़ी ज्यादा भीड़ती यह यहां का जो राइट भी जब हम टरंड करते हैं तो जो बिल्डिंग आती यह फाइव स्टार होटल हुआ करता थे यहां का तो बहुत ही फेमस था लेकिन अभी शायद यह भी बंद है क्योंकि बिजनस है नहीं यहां पर कुछ भी और इस होटल के ठीक पीछे जो है यहा यहां से आपको इस देश के दूसरे हिस्से में जाने के लिए ट्रेन मिल जाती जैसे लंदन स्कॉट्लेंड बगएरा तो यह जो आपका रेल्वे स्टेशन है जो देख रहे हैं अभी आप जो आपके सफेद ब्यान कड़ी है वो जो रेल्वे स्टेशन है उसके पीछे तो देखिए जो लोग हैं बहुत बड़ी संख्या में बीच की तरफ जा रहे हैं तो दोस्तों यह था एक छोटा सा इंट्रोडक्शन उस जगह का जहां मैं रहता हूं और इसी बाने आपको भी इस जगह को दिखाने का जो है मौका मिला मुझे तो ज़रू बताएगा कैसा लगा और कमेंट्स बगारा हमेशे की तरह जरूर डालिएगा और अपने एक्सपियेंस बताएगा कैसा है अपका लोग टाउन कैसा चल रहा है क्या कर रहे हैं आसकल पढ़ाई बगारा कैसी है ठीक है पुछली आसके लिए पनाई फिर में टार